निवस्कार वैब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर एन आई एन जारी की पठान कोट हमले की चार अतंक्यों की तस्वीर पठान कोट में भार्दी वायो सेना के ठिकाने पर हमले की सिलसिले में एक पाकिस्तानी जाज दल की यातरा से पहले एन आई एन अभियान में मारे गए चार आतंगवादियों की तस्वीर जारी की यह अभियान दो जनवरी से शुरू हुआ था और असी घंटे से अधिक समय तक चला था तस्वीर जारी करने का कदम पाकिसान के विशेश जाज दल के मामले के तथ्यों और एन आई ए द्वारा की गई जाज के बारे में पता लगाने के लिए यहां आने से कुछ दिन पहले उठाया गया है एन आई की विग्यप्ति में चार मारे गए आतंगवादियों का हुलिया दिया गया है साथ ही उनकी उचाई का ब्योरा भी दिया गया एन आय ने कहा कि जो भी प्रासंगी कोड सही सूच ना देगा उसे एक लाख रुपे का इनाम दिया जाएगा माजी को नहीं चाहिए आरक्षन सामान्य सीट से लड़ेंगे चुनाओ बियार के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सैकुलर के राष्टी अध्यक्ष जितिन राम माजी ने घोषना किये कि आरक्षन का लाख दूसरों को मिले इसके लिए वहाँ और उनके पूत्र अगला चुनाओ अनारक्षित सीट से लड़ेंगे माजी ने कहां कि वह अपने पूत्र संतोष कुमार सुमन को कहेंगे कि वहां अगला बिहार विधान सभा चुनाओ अनारक्षित सीट से लड़े माजी महादलित समुदाय से आते है माजी ने आरेसे सर संग चालक के आरक्षन की समिक्षा वाले बयान का बचाओ करते हुए कहां कि आरक्षन की समिक्षा होनी चाहिए क्योंकि आरक्षित वर्ग का एक बड़ा हिसा इस लाप से वंचित है आरक्षित वर्ग में कई जातियों को शामिल किया गया पर इसका दाइरा नहीं बढ़ाया गया अमिता बच्चन की थाने में शिकायत गलत गाया राष्टगान बिगभी पर आरोप है कि उन्होंने राष्टगान गाने में 53 बावन सेकंड से जादा वक्त लिया है एक जानकारी के मुताविक आमिताप को इस प्रस्तुती में एक मिनिट बीस सेकंड का समय लगा निया मानुसार राष्टगान 52 में पूरा हो जाना चाहिए इसी की चलते उनकी शिकायत की गई है उलेकनी है कि मैच के बाद पाकिस्तानी गायक शकत अमानात अली पर भी आरोप लगे थे कि उन्होंने पाकिस्तानी राष्टगान गलत गाया था